अवैध खनन में लगी ट्रैक्टर ट्राली को इकौना तहसीलदार ने डिगरा जोत से पकड़कर किया पुलिस के हवाले। श्रावस्ती जनपद के नवीन मॉडर्न थाना श्रावस्ती इलाके के डिंगरा जोत से इकौना तहसीलदार ने सूचना पर पहुंचकर अवैध खनन में लगी हुई ट्रैक्टर ट्राली को पकड़कर नवीन मॉडर्न थाना पुलिस के हवाले किया। श्रावस्ती जनपद के नवीन मॉडर्न थाना श्रावस्ती इलाके के डिंगरा जोत से तहसीलदार ने अवैध खनन में लगे ट्रैक्टर ट्राली को पकड़ने में सफलता प्राप्त की, जिसे पुलिस को सौंपकर अग्रिम कार्रवाई की जा रही है। श्रावस्ती जनपद का मामला। भिनगा कस्बे के बूथ संख्या एक सौ सत्तावन व एक सौ बयासी में घर घर पहुंचकर भाजपा के लोगों ने पूरी हुई हर आस घर घर हुआ विकास कार्यक्रम के तहत लोगों से किया संपर्क। श्रावस्ती जनपद के जिला मुख्यालय भिनगा नगर का मामला, जहां पर बूथ संख्या एक सौ सत्तावन एक सौ बयासी पर पहुंचकर भाजपा जिला अध्यक्ष महेश मिश्रा ओम व अवध क्षेत्र के उपाध्यक्ष व जिला प्रभारी राहुल रस्तोगी के नेतृत्व में लोगों ने घर घर पहुंचकर संपर्क किया और एक बार फिर से भाजपा सरकार बनाने की अपील की। इस दौरान सरिता सिंह, विनोद साहू, राकेश मिश्रा, मुकेश मिश्रा, मुन्ना लाल कश्यप आदि लोग मौजूद हैं, जिनकी मौजूदगी में घर घर पहुंचकर लोगों से जनसंपर्क किया गया और पूरी हुई हरास घर घर हुआ विकास के बारे में लोगों को जानकारी दी गई। श्रावस्ती जनपद के जिला मुख्यालय भिनगा का मामला। विधानसभा चुनाव के दृष्टिगत क्षेत्राधिकारी व प्रभारी निरीक्षक तथा पैरामिलिट्री फोर्स ने इकौना के मोहनीपुर स्थान पर पहुंचकर किया पैदल गश्त। श्रावस्ती जनपद के इकौना इलाके के मोहनीपुर का मामला, जहां पर विधानसभा चुनाव 2022 के दृष्टिगत क्षेत्राधिकारी एमपी शर्मा व प्रभारी निरीक्षक मैं पुलिस व पैरामिलिट्री फोर्स के साथ इकौना इलाके के मोहनीपुर में पहुंचकर पैदल गश्त कर ग्रामीणों से वार्तालाप कर लोगों को सुरक्षा का एहसास दिलाते हुए मतदान के दिन निर्भीक होकर मतदान के लिए लोगों को जागरूक किया गया। श्रावस्ती जनपद के इकौना इलाके के मोहनीपुर का मामला।
चैनपुर में पहुंचकर स्वास्थ्य विभाग की टीम ने कैंप लगाकर बासठ लोगों का किया कोविड टीकाकरण। पूर्व प्रधान के आवास पर लगा कैंप। श्रावस्ती जनपद के इकौना इलाके के चैनपुर के पूर्व प्रधान सुहेल अहमद के आवास पर कैंप लगाकर टीकाकरण किया गया। आज पूर्व ग्राम प्रधान मोहम्मद सोहेल समेत बासठ लोगों को स्वास्थ्य कर्मियों ने पहुंचकर कोविड का टीका लगाया। कई लोगों को दूसरी खुराक भी दी गई। श्रावस्ती जनपद के इकौना इलाके के चैनपुर की ये तस्वीर, जहां पर कैंप लगाकर टीकाकरण किया गया। तैंतीस केवीए लाइन में आया फॉल्ट, सुबह से ही इकौना कस्बे की बत्ती गायब, विद्युत कर्मी मरम्मत में जुटे। श्रावस्ती जनपद के इकौना इलाके के भिनगा बाईपास मोड़ के पास की ये तस्वीरें हैं, जहां पर तैंतीस केवीए लाइन की आपूर्ति को बहाल करने में विद्युत कर्मी जुटे हुए हैं। आपको बता दें, यहां पर कई घंटों से तैंतीस केवीए लाइन में फॉल्ट आ जाने के चलते इकौना की आपूर्ति बाधित है, जिसको लेकर विद्युत कर्मचारी आपूर्ति बहाल करने में जुटे हुए हैं। भीषण ठंड के चलते आपूर्ति में बार बार शिकायत आ रही है, जिसको लेकर तैंतीस केवीए लाइन के फॉल्ट को दूर करने में विद्युत कर्मी घंटों से कड़ी मशक्कत कर रहे हैं।